यह KTM RC है 200 यह हमाँ पास आई हुई है यह बाइक जो है इस्टार्ड नहीं हो रही है इससे मैं दिखा दूँ जैसे हम की जो है ओन करते हैं तो यह सारा मीटर जल रहा है और इसका जो चेक इंजन लाइट है वो बिलिंग करने लगता है ठीक है इस तरीके से विलिंग कर रहा है फिर बंद हो गया और यह यह कोड बता रहा हमें कौन सा सेंसर इसका खराब है और यह बटन भी इसका ओन है और मैं इसका जो है सेल्प लगाऊंगा यह सारे फ्यूज भी चेक कर लिए हैं ठीक है तो इसका सेल्प और इसका साइड स्टेंड साइड स्टेंड जो है मैं बंद कर दिया हूँ अन्यन स्टाड नहीं हो रहा है यह चेक इंजन लाइट एसका जल रहा है तो यह मैं देख रहा हूं दोस्त स्टाड हो पाती है कि नहीं है क्योंकि इसका जो सर्विस सेंटर है वो हमारे यहां से जो है see 170 km की दूरी में है इसको इस्का जो और स्रविस सेंटर है वो हुमारे यहां से 170 km किलो मेटों को सोच कर जो है किसी नहीं देखा यह सोच कर कि इसका जो काम तो पाएगा की नहीं कर के तो वो मैं देख रहा हूं देखते हैं Uhm जो फाल्ड निकलेगा वो मैं बताऊंगा आपको कौन सा फाल्ड है इसमें ठीक है दोस्त मैं इसका टंकी ओपन कर चुका हूँ और टंकी ओपन करने के बाद जो है ये इसका फ्यूल पंप का केवल है ये ठीक है और ये इसका इंजेक्टर है तो यहां से मैं फाइप निकाला हूँ तो इसमें करेंड चेक किया हूं तो करेंड भी इसका आ रहा है वो मैं एक बार दिखा दूं आपको इस तरीके से अब देखा है ये हेडाप्टर निकाल ले रहा हूं में पहले ये ओन किया मैं ओन किया और असमें जो अब लगाऊंगा मैं क्रेंट आ रहा है यहां ठीक है दोस्त क्रेंट आ रहा है मैं अब आम इसका जो है फ्यूल पंप देखेंगे तो इसका ये जो fuel pump है ये हमने देखा तो इधर से जो है पेट्रॉली नहीं आ रहा है इसका तो सबसे पहले हमें आपको check क्या करना है यहाँ पे check करना है तो इसका जो tanky से हम fuel pump इसका बाहर open कर लिए हैं इसका ये fuel filter है देख पा रहा है आप तो इसमें हमें जो है सरलता से check करने के लिए इसका जो fuel wiring है इसमें हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा इसमें current आ रहा है की नहीं है न ये पहले भी इसे repair किया गया है साइड पहले भी इसे repair किया गया है तो है न इसे जो है चेक करने के लिए ये एक हमारा औरेंज कलर में ब्लेक लाइन है और दूसरा वायर जो है हमारा ब्लेक में बिलू है ब्लेक में जो है येलो येलो लाइन है ठीक है दोस्त तो ये जो है मैं वायर यहां पर देखूंगा एक ये वाला तार है औरेंज कलर में जिसमें हलका ब्ले दूसरा यह बलेक में येलोग लाइन है ठीक है दोस्त यसे में हम जो है मैं अलग से एक बल्प लगाया हूं इस तरीके से और यह से और यह को हम जो है शावी और की जो हैं ऑल यह हम ये बल्फ चल रहा है और फिर हमारा तो बात ये है दोस्त कि इसमें जो क्रेंट आ रहा है हमारा इसमें क्रेंट आ रहा है पर इसका जो ये फ्यूल पंप है ये चल नहीं रहा खिक है तो हम देखते हैं इसका फ्यूल पंप हम सेटिंग करके कहीं हमसे हो पाता है तो मिरे पास वाइक करके देखते हैं आपके साथ करके देखते हैं तुम्हेस त तरीके से आप चेक कर सकते हैं और इसे जो है मैं एक मिन्ट यसी लगाऊंगा एक अनभाव कर अनभाव करके भी आप चेक कर सकते हो, जैसे कि यह मैं किलिप यह से लगाया, और हम जो है, ओन करेंगे चावी, तो इसमें जो है, यह पंप चलने का जो अवाज है, साउंड, वो आता है, तो वो इसमें आ नी रहा, ठीक है, यह हमारा यह जो है, चावी ओन है, हमारा, एक मिनिट दिखा दूँ, यह चावी ओन है, और इसमें जो है, आ नी रहा, ठीक है, तो इसको जो है, इस तरीके से, मैं चेक कर रहा हूँ, अपने वर्क्सॉप पे जो है, तो देखते हैं, हम इसमें जो है, पंप, दूसरा लगा कर, बाइक स्टार्ट हो पाती है की नहीं, ठीक है दोस्त, कर दोस्त, बाइक सुपते हैं, हम इसमें जो है, और आप जो है, तोस्त, झाल झाल पंप में फिट कर दिया हूँ फुराना पंप यह इसका पंप था पहले वाला यह कंपनी लखा है इसमें और मैं गिलैमर जो गाड़ी है हीरो की उसका पंप जो है इससे निकाल कर जो है मेरे पास था इसलिए जो है हम पंप फिट करें हैं तो यह इसका फ्यूल पाइप है वैसे जो है हम देखेंगे चावी और यह बटन से मैं इसे ओप करूँगा और फिर से ओन करूँगा यह फ्यूल आ रहा है तो देखते हैं फ्यूल हम लगाकर इंजेक्टर में यह पाइप बाइक स्टार्ट करके हैं का यह फ्यूल पॉल में यहां लगांगा यहां फिट करना है इस तरीके से यहां भी मैं यह लौक नीं कर रहा हूं इसको लाक कर दें यहां पर इसका जो किलिप लगा जैसा वालर जैसे यह संब हैं यह वाला तो हम पहले यह बाइक को पहले स्टार्ट करके देखेंगे हम कि यह जो काम हमने किया वो सक्सेज फुल है यह नहीं है ठीक है तो यह कपलर लगा दिये हैं इसका फ्यूल पंप का और यह टंकी अच्छे से यह से जो है अभी फी हाल मैं लगा देता हूं इस तरीके स ठीक है और इसमें भी ढखकन नहीं है अभी तो चाबी जो है ओन करेंगे हम और इसका बटन ऐसे जो है हमें दो से तीन बार करना होगा ताकि जो है पेट्रोल का जो लाइन है वो भर जाए और इंजेक्टर तक जो है पेट्रोल फ्यूल अच्छे से टाइट हो जाए ना तो एक हो गया और यह दूसरा और यह तीस तीन बार हो गया और ऐसे बाइक को जो है अब मारिंग हम सेल इस्टार्ट करके फाइनल दो वाइक हो चुकी है स्टार्ट वाइक जो है स्टार्ट हो चुकी है और इसका लाइक है यह जलना है जो है स्केन से जो है जैसे देखते हैं बंदो कर पाते हैं की नहीं ठीक है तो फ्रेंड्स यह जो है के टी एम आर्सी है टू हंड्रेड तो यह बाइक जो है इसका फ्यूल पंप चल नहीं रहा था तो वह जो है हम एसमें हमाई पास जो रखा था वह फ्यूल पंप डाला इसमें और इससे जो है स्टार्ट किया है है क्योंकि यह जो बाइक हैसा जो सर्थ सेंटर है वह जो है यहां से 114 किलूमीटर की दूरी में सर्थ सेंटर उर यह बाइक इसी नैये वाईक को छूने की हमत नहीं किया और ना श्रॉट करने का हमत किया अपो beauty मैंने भाइब बोले कि यार आप देख दो मैं भरोसा करता हूँ आपके उपर अगर जो होता है तो आप करिएगा तो उस तरीके से मैं इसमें काम किया दोस्त और यह फाइनल हम यह बाइक को जो है स्टार्ट कर दिये हैं और इसका सारा कुछ यह फिट करेंगे हम तो आप भी यह देख सकते हो आप सिर्फ देख समय जो है आपको किसी एलेक्टानिक पार्ट को जो है आपको डेमेज नहीं करना है अच्छे से उसे खोलना है और फिट करना है और आपको फ्यूल पंप कैसे चेक करना इंजेक्टर कैसे चेक करना इसमें अच्छे से आप एक सावधानिया कूर्व से जो है आप चेक कर सकते हो ठीक है दोस्त तो बाइक मैं जो है इस्टार्ट करके दिखा दे रहा हूं आपको कि इसका यह कि कौन है बटन कि और तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करियेगा और चेनल को जरूर से जरूर सबक्राइब करियेगा और बेल आइकन प्रेस जरूर करियेगा ताकि आपको जो है वीडियो का नौटिक प्वेशन जो है आपको मिल सके ठीक है दोस्त मिलते हैं अब आगले वीडियो में आगले जानकारी के साथ